उत्री इसराइल हिजबुला के हमलों से वीरान हो चुका है। क्योंकि उत्री इसराइल के बॉर्डर इलाकों में हिजबुला लगातार भीशन हमले कर रहा है। और ये रॉकेट दूर बनी आईडियफ की पोस्ट पर जाकर गिरते हैं। इसी बीच एक रॉकेट आईडियफ के एक सैनने टावर पर जाटकराता है। इसके बाद रात के अंधेरे में हिजबुला के लड़ा के ताबर तोड तरीके से रॉकेट फायर करते हुए नजर आ रही हैं। इसके बाद करते हैं। बड़ी बात यह है कि नियोट मौर्दिचाय सेटल्मेंट किरियत शमोना के दक्षिन पूर मिस्थित है जो उत्री अलजलील का हिस्सा है। और यह इलाका लेबनान बॉर्डर से करीब 6 किलोमीटर की दूरी पर है। आपको बता दें कि हिजबुला ने जाउरा इलाके में भी कई राउंस कत्यूशार रॉकेट दागे हैं। इसके साथ ही मर्ज, सुमाका और रासरलीन इलाकों पर रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट फायर किये गए हैं। यहां तक कि हनीता सेन ने चौकी पर भी हिजबुला ने गोला बारूद दागा है। वहाई इसराइली मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि हिजबुला ने इसराइल पर सौ से ज्यादा रॉकेट दागे हैं। इसको लेकर किरियच शमोना के मेयर ने चैनल 13 से पुष्टी की है कि हिजबुला के हमलों में पांच नए सेटलर्स यूनिट शती ग्रस्त हुए हैं। इसके अलावा गलीली, किरियच शमोना, डिशोन, बेखले और तेलहाई में करीब 12 आग बुजाने वाली टीमों को रवाना किया गया। इसराइली मीडिया के मताबिक ये आग सेटलमेंट्स और खेती वाली जमीन पर फैल गई थी। इसराइली मीडिया का कहना है कि अकेले 65 रॉकेट्स गलीली पैनहंदेल इलाके पर दागे गए थे। जबकि कुछ रॉकेट्स खुले इलाके में आकर गिरे थे जिससे आग लगने की घटनाए हुई है। आईडियाफ के मताबिक एक प्रोजेक्टाइल शतूला के बॉर्डर के पास और पांच रॉकेट्स पस्चिमी वेस्टन गलीली के जारीद में फायर किये गए थे। और इसके बाद शाम को एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल किरियक्शमोना इलाके में दागी गई जबकि 30 रॉकेट्स गलीली पन अंदेल पर फायर किये गए। हाला कि आईडेफ का कहना है कि हिजबुला के हमलों से कोई नुकसान नहीं हुआ है। और इन हमलों के बीच आईडेफ ने हिजबुला के हमलों पर पलटवार भी किया है। IDF के मताबिक इसराइल के लड़ाकु जेट्स ने दक्षणी लिबनान के कोनीन और काबरिका में बने लॉंचर्स को एर स्ट्राइक में उड़ा दिया IDF ने इसका वीडियो भी जारी किया है आपको बता दे कि जिस वक्त हिजबुला उत्री इसराइल को दहला रहा था उसी दोरान इराक से एक ड्रोन इसराइल की तरफ फायर किया गया था जिसे IDF ने मार गिराने का दावा किया है इस हमले को लेकर IDF का कहना है कि पूरवी दिशा से एक ड्रोन इसराइल की तरफ बढ़ रहा था जिसे इसराइली एर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया है ये ड्रोन इसराइल के एर स्पेस में एक धुस नहीं पाया था आपको बता दे कि इरान समर्थित इराकी मिलीशिया ने इस ड्रोन हमले की जिम्मेदारी ली है और इससे पहले भी इराकी प्रतिरोधी समू इसराइल पर दर्जनो ड्रोन हमले कर चुका है